कोरोना काल में सूर्य नमस्कार का महत्व। सूर्य नमस्कार योग आसनों में सर्वश्रेष्ठ अभ्यास है। इसका एकमात्र अभ्यास ही साधक को संपूर्ण योग व्यायाम का लाभ पहुँचाने में समर्थ है। पृथ्वी पर ऊर्जा के स्रोत वायु, जल, सूर्य आदि में से सूर्य प्रमुख है। ये भी वैज्ञानिक रूप से सिद्ध तथ्य है कि प्रातःकाल की सूर्य किरणों का हमारे शरीर पर विशेष चिकित्सकीय प्रभाव पड़ता है। हमारे पूर्वज ऋषि मुनियों ने शोध एवं अनुसंधान के द्वारा पाया कि प्रातः काल में अलग अलग प्रकार के बारह आसनों का एक विशेष क्रम के साथ अभ्यास करने पर हमारे शरीर में ऊर्जा का स्तर काफ़ी बढ़ जाता है। योग मनीषियों ने इन्हीं बारह आसनों के क्रम को सूर्य नमस्कार का नाम दिया। सूर्य नमस्कार का अभ्यास स्त्री, पुरुष, बाल, युवा तथा वृद्ध आदि के लिए उपयोगी है, जो अपने आप में एक संपूर्ण स्वतंत्र व्यायाम है। सूर्य नमस्कार में बारह मंत्र बोले जाते हैं। प्रत्येक मंत्र में सूर्य नारायण को गुणों के अनुसार भिन्न भिन्न नामों से उच्चारित किया जाता है। हर मंत्र का एक मूल अर्थ यही होता है कि सूर्य को मेरा नमस्कार। सूर्य नमस्कार का वीडियो आप देख रहे हैं। सर्वप्रथम एक कहने पर नमस्कार यानी प्रणाम आसन की मुद्रा में आप आ जाएँगे। सामान्य श्वास धीरे धीरे श्वास को भरते हुए ऊर्ध्व उत्थान आसन, जितना आप धीमी गति से पीछे झुक पाते हैं यथा सामर्थ्य झुकेंगे। यहीं से धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए पाद हस्तासन की मुद्रा में आ जाना है। घुटने पंजे आपके सीधे, अपने मस्तक को लगाना। चार कहने पर धीरे धीरे दायां पांव पीछे, पंजा घुटना टिका हुआ, अगला पांव 90 डिग्री पर ऊपर देखना। ये आपका दंडासन की मुद्रा है। इसी में आपको रुकना है चार कदम की दूरी पर देखते हुए। शशांक आसन की मुद्रा में श्वास आपने बाहर निकाला है और अंतिम स्थिति में रुके और धीरे धीरे यहीं से साष्टांग नमन आसन, साष्टांग नमन आसन के अंदर आप गए। स्थितियों को ध्यान से देखना, करते समय कहीं गलती ना हो। धीरे धीरे श्वास को ऊपर भरा, अंतिम स्थिति में आप छोड़ सकते हैं। ये है भुजंग आसन की मुद्रा। घुटने धरती से उठा के रखें। पर्वतासन की स्थिति में आप आएं, एड़ी पंजे आपके पूर्णतया भूमि पर स्पर्श हो जाएं। सर धरती पर लगाने की कोशिश करना। फिर पुनः शशांक आसन में आपको जाना है। शशांक आसन में गए, धीरे धीरे श्वास को वापस से लेते हुए जो पाँव पीछे लेके गए वही आपको आगे लेके आना। एक पाद अश्व संचालन आसन की मुद्रा है ये। धीरे धीरे वापस पाद हस्तासन की मुद्रा में आना और धीरे धीरे यहाँ से श्वास को भरते हुए वापस ऊपर अपने हाथों को ऊर्ध्व उत्थान आसन की मुद्रा में लेके जाना और वापस से सामान्य स्थिति में आते हुए प्रणाम आसन में आना। इस तरह से बारह आसनों का क्रम सूर्य नमस्कार के साथ हमने पूर्ण किया है और आपको यही क्रम नियमित सूर्य भगवान का ध्यान करते हुए 10 से 12 बार जरूर करना है, जिससे हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखने में सहायता मिल सके। धन्यवाद।